नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और आप देख रहे हैं Ajay sir ji चैनल। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए इतिहास विषय का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात कहता हूं कि दोस्तों, वीडियो पसंद आने पर लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करता हूँ। दोस्तों, सर्वप्रथम ऊपर आप पाठ योजना संख्या लिखेंगे, फिर उसके नीचे विद्यालय का नाम लिखेंगे जिस विद्यालय में शिक्षण कार्य के लिए गए होंगे। फिर उसके नीचे पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र, अवधि। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित करेंगे जिस तिथि में शिक्षण कार्य कर रहे हैं, जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे, जिस विषय को पढ़ा रहे हैं विषय के नीचे, और जो चक्र होगा उसको आप यहाँ लिख देंगे और उसकी जो अवधि होगी आप उसको आप यहाँ लिख देंगे। दोस्तों, आज का हमारा प्रकरण है नदी घाटी सभ्यता अर्थात हड़प्पा सभ्यता, कक्षा छह और विषय इतिहास। प्रकरण के नीचे लिखा जाएगा सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में क्या रहेगा? नंबर एक, बच्चों में इतिहास विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर दो, बच्चों की मानसिक शक्तियों का विकास करना। नंबर तीन, बौद्धिक क्षमता का विकास करना जिससे बच्चे ऐतिहासिक प्रमाणों की जांच कर सके। नंबर चार, बच्चों को मानव समाज के विकास से अवगत कराना। नंबर पांच, बच्चों में वैज्ञानिक एवं ऐतिहासिक दृष्टिकोण विकसित करना। सामान्य उद्देश्य के ठीक नीचे विशिष्ट उद्देश्य लिखा जाएगा। विशिष्ट उद्देश्य में क्या रहेगा? नंबर एक, बच्चे प्राचीन कालीन सभ्यताओं की जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बच्चे नदी घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता के विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर तीन, बच्चे हड़प्पा कालीन नगर निर्माण योजना की जानकारी प्राप्त करेंगे। विशिष्ट उद्देश्य के ठीक नीचे लिखा जाएगा शिक्षण विधि। शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर विधि और स्पष्टीकरण विधि। फिर उसके नीचे सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में हड़प्पा कालीन नगरों को प्रदर्शित करता हुआ चित्र तथा अन्य कक्षापयोगी वस्तुएं। फिर इसके बाद दोस्तों पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान लिखा जाएगा। पूर्व ज्ञान में क्या है? बच्चे मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताओं की सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के ठीक नीचे प्रस्तावना। प्रस्तावना में आप तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। पहला प्रश्न करेंगे नंबर एक, पृथ्वी पर सबसे जागरूक प्राणी कौन है? छात्र बताएंगे मनुष्य। यहीं से अब दूसरा प्रश्न आप बनाएंगे, मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं कितनी हैं? छात्र बताएंगे तीन। अब यहीं से अगला प्रश्न बनेगा, तीनों मूलभूत आवश्यकताओं का नाम बताओ। छात्र बताएंगे रोटी, कपड़ा और मकान। अगला प्रश्न इस बना लीजिए, वह कौन सी सभ्यता थी जिसके मकान के अंदर रसोई घर, शौचालय तथा स्नान घर का उचित प्रबंध था?
छात्र मौन हो जाएंगे, यही समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। इसके बाद उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में बच्चों आज हम लोग नदी घाटी सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता का विस्तृत अध्ययन करेंगे। इसके बाद प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप चार कॉलम बनाएंगे, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक कथन, छात्र कथन और श्यामपट्ट कार्य। शिक्षण बिंदु में पहला शिक्षण बिंदु है हड़प्पा सभ्यता। अब यहां से प्रश्न करेंगे। प्रश्न, विश्व की सभी सभ्यताओं का विकास किसके किनारे हुआ है? छात्र बताएंगे नदियों के किनारे। अगला प्रश्न यहीं से बना लेंगे, हड़प्पा सभ्यता के विषय में क्या जानते हो? छात्र मौन हो जाएंगे। अब आप स्पष्टीकरण में बताएंगे। तो देखिए स्पष्टीकरण में आप बताएंगे, सन 1921 की बात है जब भारत में अंग्रेजों का राज था। इसी वर्ष पुरातत्वविदों ने पंजाब प्रांत में हड़प्पा नामक स्थल की खोज की। इस स्थल से प्राप्त अवशेषों के अध्ययन से पुरातत्वविदों को ज्ञात हुआ कि यह एक नगरीय सभ्यता के अवशेष हैं। इसी प्रकार सिंध प्रांत में एक और गांव मिला जिसको लोग मोहनजोदड़ो कहते थे। यहाँ से भी नगरीय सभ्यता के अवशेष प्राप्त हुए हैं। हड़प्पा नामक स्थल से इस सभ्यता के अवशेष सबसे पहले मिले थे, इसलिए इसे हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। और यहाँ श्यामपट्टकार में मोहनजोदड़ो का मतलब है मृतकों का टीला। अब अगला शिक्षण बिंदु है नगरों की विशेषताएं। प्रश्न करेंगे बच्चों से, हड़प्पा कालीन नगरों की सड़कें कैसी थी? छात्र बताएंगे चौड़ी। अब अगला प्रश्न, हड़प्पा कालीन लोग किसके प्रति जागरूक थे? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। हड़प्पा कालीन नगरों का निर्माण एक निश्चित योजना के तहत किया गया था। सड़कें चौड़ी थी तथा वे छोटी छोटी सड़कों एवं गलियों से जुड़ी थी। सड़कें पूर्व से पश्चिम तथा उत्तर से दक्षिण की ओर जाती थी। सड़कों के किनारे पक्की नालियां बनी थी। हर घर की नाली बड़े नालों से मिल जाती थी। सभी नालियों में हल्की ढाल होती थी जिससे पानी आसानी से बह सके। इस सभ्यता के लोग सफाई और स्वच्छता के प्रति काफी जागरूक थे। अब यहाँ देखिए श्यामपटकार में रोपड़ पंजाब, कालीबंगा राजस्थान, लोथल गुजरात, दायमाबाद महाराष्ट्र इस सभ्यता से संबंधित पूरा स्थल हैं। अब अगला शिक्षण बिंदु है भवन निर्माण। प्रश्न करेंगे बच्चों से, हड़प्पाकालीन इमारतें किस आकार की थी? छात्र बताएंगे आयताकार। अगला प्रश्न, हड़प्पाकालीन घरों के बीच में क्या स्थित होता था? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। हड़प्पाकालीन इमारतें आयताकार थी। कई दो मंजिला घर घर थे तो कुछ छोटे छोटे घर थे। इन भवनों का निर्माण एक निश्चित योजना के तहत किया गया था। प्रत्येक घर के बीच में एक आंगन होता था। आंगन के चारों ओर कमरे बने हुए थे। प्रत्येक घर में रसोई घर, शौचालय तथा स्नान घर का उचित प्रबंध था। दो मंजिला मकानों में ऊपर जाने के लिए सीढ़ियां बनी थी। दीवार पकी ईंटों की बनी हुई थी, अर्थात उस समय ईंट पकाने की भट्टियां रही होंगी। मोहनजोदड़ो में एक पक्का स्नानागार मिला है। अब श्यामपट्ट कार्य में देख लीजिए, पक्के घरों के अलावा बड़े बड़े गोदाम मिले हैं जिनमें अनाज रखा जाता था। अब अगला शिक्षण बिंदु, रहन सहन। प्रश्न, हड़प्पा वासियों का मुख्य भोजन क्या था? छात्र बताएंगे चावल, गेहूं, जौ। अगला प्रश्न, हड़प्पा वासी किस चीज के बने कपड़े पहनते थे? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। चावल, गेहूं और जौ हड़प्पा वासियों का मुख्य भोजन था। वे लोग सूती तथा ऊनी दोनों प्रकार के कपड़े पहनते थे। यहाँ के निवासी गेहूं, जौ, कपास, मटर, तिल और चावल की खेती करते थे। बैल, गाय, भैंस, बकरी, भेड़, सुअर, हाथी, ऊंट उनके पालतू पशु थे। हार, कंगन, पाजेब, बाली, अंगूठी उनके प्रिय आभूषण थे। दोस्तों आप लोग देख रहे हैं Ajay sir ji चैनल को। दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, नहीं तो आप अंत में भूल जाएंगे, वीडियो को लाइक नहीं करेंगे। दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको भी कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही यूजफुल वीडियो मैं लेकर के आता हूँ। अगला शिक्षण बिंदु है देवी देवता। प्रश्न, देवी देवताओं की लोग क्या करते हैं? छात्र बताएंगे पूजा आराधना। अगला प्रश्न, हड़प्पावासी किस देवता की पूजा करते थे? छात्र मौन हो जाएंगे। अब स्पष्टी स्पष्टीकरण में आप बताएंगे, आप स्पष्टीकरण में पूरी बात बताएंगे। हड़प्पावासी मातृशक्ति की उपासना शिव पूजा, वृक्ष पूजा और पशु पूजा करते थे। यहाँ देखिए श्यामपट्ट कार्य में मातृदेवी तथा पशुपत शिव की पूजा करते थे। अग, अगला शिक्षण बिंदु है काम धंधे। प्रश्न, हड़प्पावासी कौन सा काम धंधा करते थे? छात्र मनोज जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। खुदाई में तांबे और कांसे की बनी हुई कुल्हाड़ी, दर्पण, आरी, कंघिया, उस्तरा प्राप्त हुए हैं। अर्थात उस समय के लोग जमीन से धातु निकालने, उसे साफ करने तथा गलाकर चीजें बनाने के तरीके जानते थे। सबसे पहले कपास उत्पादन करने के श्रेय हड़प्पा सभ्यता के लोगों को है। हड़प्पा सभ्यता के लोग सूती कपड़ों का प्रयोग करते थे। यहाँ देखिए श्यामपट्ट कार्य में चक्के के इस्तेमाल से मिट्टी के सुंदर बर्तन बनाए जाते थे। अब इसके बाद दोस्तों बोध प्रश्न। बोध प्रश्न में क्या है? नंबर एक, हड़प्पावासी किस देवी देवताओं की पूजा करते थे? दूसरा प्रश्न, हड़प्पाकालीन मकान कैसे होते थे? नंबर तीन, मोहनजोदड़ो का क्या अभिप्राय है? फिर इसके बाद मूल्यांकन प्रश्न। मूल्यांकन प्रश्न में नंबर एक, सबसे पहले कपास उत्पादन करने का श्रेय किस सभ्यता के लोगों को जाता है? नंबर दो, हड़प्पा वासियों का मुख्य भोजन क्या था? नंबर तीन, पक्का स्नानागार कहाँ मिला है? निरीक्षण कार्य, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य अपनी कापियों में उतार रहे होंगे तब छात्राध्यापक कक्षा में घूम घूम कर उनकी कापियों का निरीक्षण करेंगे। गृह कार्य, हड़प्पाकालीन नगर निर्माण योजना पर टिप्पणी लिखकर लाना है। नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, फिर नीचे हस्ताक्षर छात्राध्यापक। इसी के साथ ये लेसन प्लान समाप्त हो रहा है। दोस्तों आप लोगों से अपील है कि वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।